हेलो फ्रेंड, चलिए आज बनाते हैं बहुत ही बढ़िया और बहुत ही जल्दी बनने वाला पकोड़ा। आप तो जानते ही होंगे अरबी के पकोड़ा। ये बहुत ही छोटा छोटा मेरे पास पत्ते हुए थे। ये मैं लाई हूँ पौधा और एक आम वाला गत्ता होता है ना, उसी में मिट्टी डाल के लगाई हूँ अपने छत पे। इतना ही छोटा छोटा ये होता है। इसको क्या किया मैंने, तोड़ के अब धो लिया है। इसको क्या करेंगे, बारीक काट लेंगे। मैंने बारीक इसे काट दिया है। ये मैं अरबी के पकौड़ा बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन, उसको मैंने कूट लिया है। आप पीस के भी डाल सकते हो। हल्दी पाउडर डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर आधा आधा चम्मच, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और ये आमचूर पाउडर डाल दिया है, नमक डाल दिया है, बेसन डाल देंगे। उस हिसाब से आप लोग बेसन डालिएगा जिससे ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। थोड़ा सा और मैंने बेसन डाला है। अब थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से हाथों से मसल लेंगे। देखिए पानी गर्म करने के लिए मैंने एक बर्तन में रख दिया है। अब इसको क्या करेंगे, एक रोल बना लेंगे, लंबा सा रोल बना लीजिए। आप ऐसे, आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे गोल गोल पकौड़ा भी तो तल सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा लगता है हमें। अब एक जाली रखेंगे ऊपर, उस पर लगाएंगे तेल। पानी हमारा उबलने लगा है, एक ही बन के रेडी हुआ था। अब इसको क्या करेंगे, ढक देंगे और भाप पे पका लेंगे। देखिए ये हो चुका है। चाकू से ऐसे चेक कर लीजिए, ऐसे हो चुका है। ऐसे भी आप लोग खा सकते हो, लेकिन मैंने इसे कट कर लिया है। एक बार आप लोग इस तरह ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है ये। देखिए अब तेल डालेंगे थोड़ा सा कढ़ाई में। ये रहा तिल, आप ऐसे भी तल सकते हो, लेकिन ये भी बहुत अच्छा लगता है तिल डाल के। अब सेलो फ्राई कर लेंगे इसे। आप चाहो तो इसे बेसन में, बेसन का घोल बना के भी पकौड़े जैसे तल सकते हो। देखिए पकौड़ा बन के रेडी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ था। वीडियो अच्छा लगे तो please like and subscribe. Thank you.